हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे सभी सैनिकों के लिए, आज की जो पेंशनर्स के लिए, प्री पेंशनर्स के लिए, भूतपूर्व सैनिकों के लिए, जो प्री 2006 पेंशनर्स हैं उनके लिए खुशखबरी की है। प्री 2006 पेंशनर्स के लिए कोर्ट ने एक बड़ी अच्छी अच्छा फैसला सुनाया है। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों, अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, अब जो है, चाहे आप प्री 2006 पेंशनर हैं या पोस्ट 2006 पेंशनर्स हैं, जो प्री 2006 पेंशनर्स थे उनको 33 इयर्स का जो है सेवा काल, 33 इयर्स की सर्विस करनी पड़ती थी, उसके बाद से वो पेंशन के लिए एलिजिबल होते थे। और 2006 के बाद से एक नियम आया था जिसमें कि ये 33 इयर्स को घटा के 20 साल कर दिया गया था। तो लोग 20 साल अगर अपना सेवा काल पूरा करते हैं तो वो पेंशन पे जा सकते हैं और उनको पूरी पेंशन मिलेगी। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए दोस्तों, कोर्ट ने एक इम्पॉर्टेंट फैसला निकाला है, जिसमें कि कोर्ट ने कहा है कि सभी पेंशनर जो है एक समान होने चाहिए, उनको एक समान अधिकार मिलना चाहिए, एक समान हक मिलना चाहिए उनको। और किसी एक डेट पे आके अगर कोई फैसला होता है तो उसके हिसाब से पेंशनर्स के बीच में भेदभाव नहीं होना चाहिए। इसीलिए दोस्तों, अभी आ, सरकार ने आ, कोर्ट की तरफ से पूरा का पूरा एक ऑर्डर आया जिसमें लिखा गया है कि 2006 से पहले भी जो पेंशनर्स हैं, अगर उन्होंने पूरा 20 साल का काम किया है वो भी पूरी पेंशन के हकदार होंगे। जिन लोगों को अभी कम पेंशन मिल रहा था, जो इस फैसले से जो है उनको काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। दोस्तों, इस न्यूज़ को पहले आप ज़रूर ऑनलाइन चेक करें, उसके बाद ही अपना कोई फैसला लें। और ये था दोस्तों प्री पें 2006 पेंशनर्स के लिए आज का बड़ा अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.